हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो सबसे पहले मैं दिखा रही हूँ आज कटिंग से लगे हुए क्लांचू के प्लांट, जिसमें देखिए बहुत सारी कलियाँ बनना स्टार्ट हो गई। ये कटिंग से लगे हुए सारे प्लांट हैं मेरे, और ऐसे ही मैंने रेत में लगा दिया था देखिए, और बहुत ही अच्छे से सब में देखिए ये गाजरी कलर का है, देखने में कितना प्यारा सा ऊपर से रेड रेड दिख रहा है ना, लेकिन रेड कलर नहीं है फ्रेंड, ये गाजरी कलर का फ्लावर है। और इधर देख सकते हैं बहुत सारे क्लांचू की कटिंग्स लगे हुए हैं, इधर भी लगे हुए हैं अलग अलग कलर में। ये सारे येलो ऑरेंज हैं और येलो कलर के हैं ये, और ये हैं ऑरेंज कलर के। तो सबका एक मैं सेटअप बनाने वाली हूँ। ये कटिंग जब मैं रिपोर्ट करूँगी तो वो दिखा दूँगी आपको। और इधर देखिए कितने प्यारे प्यारे विनका के फ्लावर खिल रहे हैं। थोड़े से पानी मैंने नहीं, सुबह से नहीं डाला, ये देखिए कैसे सूख करके इस तरीके से हो गए हैं। तो बिन, बिना पानी के पौधे देखिए कैसे मुरझा से जाते हैं। तो आज बहुत अच्छा टॉपिक लेके आई हूँ, और टॉपिक है मेरा विंटर के प्लांट के लिए मिट्टी कैसे तैयार करना है। तो आज मैं मिट्टी शेयर करूँगी कि कैसे मैं देखिए पुरानी मिट्टी को नए मिट्टी के मैं कैसे तैयार करती हूँ, वो आप लोगों से शेयर करूँगी। और चलिए बने रहिएगा मेरे वीडियो में और पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड तक शेयर ज़रूर करिएगा, और मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आगे। तो फ्रेंड चलिए मैं कुछ आप लोगों को अपडेट दे रही हूँ। देखिए ये छोटा छोटा सीडलिंग आप देख सकते हैं, सीडलिंग नहीं, छोटा छोटा जर्मिनेशन देख सकते हैं प्लांट का। ये है गोडेशिया, जो कि पिछले बार मैं नर्सरी से प्लांट लेके आई थी और उसी से मैंने सीड्स कलेक्ट करके इस बार सीड्स को मैंने अच्छे प्रॉपर तरीके से अच्छे से केयर किया, पूरे गर्मियों में, पूरी सर्दियों में अच्छे से मैंने केयर करके रखा। और अभी देखिए ये तीन दिन का, तीन दिन के बाद का ये जर्मिनेशन है। छोटे छोटे फुटाव आपको दिख रहे होंगे बहुत सुंदर से। इसमें भी देखिए ये डॉग फ्लावर है, एक दो प्लांट इसमें भी आपको दिख रहा है। और यहाँ देखिए मैं सब में मेंशन करके रखी हूँ, वाइट पेपर फ्लावर है, इसमें अभी जर्मिनेशन नहीं हुआ है, लेकिन देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये है रेड पिटोनिया, और उधर देखिए ये है वाइट पिटोनिया आपको दिख रहा है। तो छोटे छोटे पौधे देखिए सब में निकल रहे हैं। और नवंबर का मंथ चल रहा है, बहुत ही अच्छा। इधर मैंने देखिए पीला जीनिया और वाइट जीनिया दोनों दो भाग में मैंने लगाया है, और ये आज सुबह ही मैंने लगाई हूँ, लेकिन आपको मैं सिर्फ दिखा दे रही हूँ कितने सारे इसमें ये वाइट गेंदा मेरा लगा हुआ है। बहुत ही अच्छे से जर्मिनेशन हो रहे थे। तो चलिए मैं मिट्टी के तरफ दिखाती हूँ कि मैं मिट्टी कैसे तैयार करती हूँ। तो फिर देख सकते हैं मिट्टी मेरी यहाँ पर धूप में है और धूप बहुत ही अच्छी खासी हो रही है। अब मौसम भी अच्छा हो रहा है। तो ये देखिए सामने आपको टब दिख रहा है, इस टब से दो टब मैंने इसमें मिट्टी लिया है और एक टब वो वर्मी कंपोस्ट है। और उसके बाद चलिए मैं क्या-क्या इसमें ऐड करने वाली हूँ वो आप लोगों से शेयर करूँगी। तो सबसे पहले ये वर्मी कंपोस्ट को मैं इसमें डाल लेती हूँ, जो कि देख सकते हैं ऐसे ही। और फिर मैं इसको अच्छे से देखिए फ्रेंड, इस तरीके से। और उसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ, देखिए, यह है बोन मिल। तो बोन मिल बहुत ही अच्छा फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र है, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट होता है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ देखिए, ये है सरसों खली। विंटर विंटर के हाँ फ्लावर प्लांट के लिए मैं थोड़ा सा सरसों की खल्ली जो कि पीस कर डाली, पीस करके मैं डब्बे में रखती हूँ। तो देखिए कितने अच्छे से ये थोड़ा थोड़ा देखिए इस इतने से ये सरसों खली मैं पीस के रखती हूँ। और विंटर के फ्लावर प्लांट में मैं सरसों खली डालती हूँ। एनपीके का रेशियो होता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट होता है और प्लांट को बहुत ही अच्छा हेल्दी और न्यूट्रिशन देते रहता है इसको। उसके बाद फिर देखिए इसमें ये है डीएपी, इस तरीके से मैं इसमें डीएपी डाल रही हूँ फ्रेंड। और उसके बाद डालूँगी एप्सम सॉल्ट। एप्सम सॉल्ट हमारे प्लांट को ऑक्सीजन प्रोवाइड कराता है और बहुत ही अच्छा, बहुत तरह के मतलब कि न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराता है और कितने सारे प्रॉब्लम को दूर करता है। ये हमारे प्लांट का जितने भी कर्ल पत्तियों वाला प्रॉब्लम होता है उससे दूर करता है। देखिए फिर अभी मैं थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ इसीलिए क्योंकि फिर बाद में फिर मैं इसको स्प्रे वगैरह करती हूँ, मिट्टी में भी मिलाती हूँ इस तरीके से। तो देखिए दो ढक्कन मैंने करीब इसे डाल दिया। और अब देखिए ये है सुपर फास्फोट, देखिए थोड़ा सा मैंने डाला है। और अब देखिए लास्ट है नीम की खल्ली, तो थोड़ा सा मैं इसमें देखिए मिट्टी मेरी ज़्यादा है इसलिए मैंने नीम की खल्ली आधा के जी के करीब डाला है। और सभी को मैं मिक्स करूँगी अच्छे से और मिक्स करके फिर आपको दिखाती हूँ फ्रेंड। इतने सारे ये फर्टिलाइज़र वगैरह डालने से मिट्टी अच्छे मतलब कि वेल्डन हो जाती है। और वेल्डन मिट्टी अभी चाहिए ही चाहिए विंटर प्लांट को, क्योंकि बहुत जल्दी वो फ्लावर करते हैं और हैवी फ्लावर करते हैं बहुत सुंदर सा। और प्लांट की ग्रोथ कम समय तक होती, मतलब ग्रोथ नहीं, प्लांट की लाइफ कम समय तक होती है, तो इसलिए फर्टिलाइज़र हैवी चाहिए ही इनको। तो दोस्तों देखिए सारी मिट्टी मैं मिला करके रख चुकी हूँ और थोड़ा टाइम लग गया मिलाने में। और चलिए अब सारे पॉट में मैं मिट्टी को डालूँगी और चलिए मैं कौन-कौन सा प्लांट लगाने वाली हूँ वो दिखाऊँगी आपको। तो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर वाइट गेंदा है जो कि मैं पॉली बैग में सब पंद्रह रुपये करके लेके आई थी। आ, इन सारे प्लांट को लगाने वाली हूँ। और ये देखिए जीनिया कितना सुंदर सा फ्लावर है। छोटी सी शॉपिंग करी थी, फर्स्ट शॉपिंग थी मेरी जो कि मैंने आप लोगों से शेयर किया। बहुत सुंदर सा प्लांट है और बहुत ही भर भर के फ्लावर इसमें खिलेंगे। ये देखिए कितने प्यारे प्यारे से कलर है। और ये एक देखिए ऑरेंज खिला हुआ है, दो वाइट है। ये कौन सा कलर है मुझे नहीं पता।
सभी को मैं लगाने वाली हूँ। और इधर देखिए नेस्टेशियम को भी मैंने लगा लिया है और ये है गजानिया। गजानिया को भी मैं लगाई हूँ छोटे छोटे और बाकी सारे पॉट खाली हैं, सब में मैं मिट्टी डालूँगी और मिट्टी डालने के बाद सारे प्लांट को मैं लगाने वाली हूँ। तो फ्रेंड इसी तरीके से मिट्टी आप तैयार करिए अपना अच्छा सा और वेल्डन मिट्टी तैयार करते हैं ना तो फिर अब इसमें क्या होगा ना कि आपको एक महीने के बाद फर्टिलाइज़र, लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं या फिर थोड़ा बहुत फंगिसाइड का स्प्रे वगैरह करते रहा करिएगा, क्योंकि अभी थोड़ा सा स्प्रे वगैरह भी चाहिए और सीविड टॉनिक जो होता है वो सब भी दीजिए। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स प्लांट को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही अच्छा होता है। और मिट्टी में भी अगर सीविड ग्रेनुअल में है तो मिट्टी में आप मिला सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैं नहीं मिलाई। और चलिए मैं सारे प्लांट को लगा करके इसी तरीके से सबको रिपोर्ट कर लूँगी। और रिपोर्ट करने के बाद देखिए छोटे छोटे पॉट में इस तरीके से कैलेंडुला लगे हुए हैं। दो तीन प्लांट कैलेंडुला के मेरे ख़राब हो गए। यहाँ देखिए एक प्लांट ऐसे ओ हो निकल गया, गिर गया था अभी। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से पॉली बैग में मैंने, मेरे पास भी पॉली बैग है, मैं सब सेव करके जितने भी प्लांट लाती हूँ, इन देखिए इतने सारे जो पॉली बैग हैं, इन सारे को खाली करूँगी। खाली करने के बाद इसी पॉली बैग को धो करके सुखा करके फिर से इसमें प्लांट में रख लेती हूँ छोटा छोटा। बहुत सारे कुछ कुछ मैंने सीड्स लगाए हैं। देखिए ये गोल्डन चेरी का अब बेबी प्लांट कितना अच्छा से निकला हुआ है, बहुत ही अच्छे से ये बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर होते हैं वाइट कलर के। और इसमें कलर भी आते हैं, मेरे पास वाइट क्रीमी वाइट कलर का है, ऑफ वाइट जो बोलते हैं, बहुत सुंदर सा खिल रहा है। तो इसी तरीके से आप मिट्टी, वेल्डन मिट्टी तैयार कर लेते हैं। तो वेल्डन मिट्टी में क्या होता है ना कि प्लांट हेल्दी रहते हैं, कोई तरह का फंगस नहीं लगता है। और मिट्टी में देख ही सके होंगे कि क्या क्या मैंने मिलाया, बहुत ही अच्छे से न्यूट्रिशन से भरपूर है मिट्टी। और ये मिट्टी हमेशा वर्क करता है और अच्छी वर्क, अच्छे वर्क करता है, प्लांट को हेल्दी रखता है। तो इसी तरीके से आप लोग भी मिट्टी तैयार करके रखें। और देखिए मैंने थोड़ा देर सुबह ही मिलाया था मिट्टी को, थोड़ा गार्डन मेरा अस्त व्यस्त लग रहा है। और अभी मैं साफ़ सफाई भी करूँगी, मिट्टी से फैल गया है पूरा गार्डन और सारे को। और अभी बहुत ही अच्छा समय है कि आप अच्छे से मिट्टी तैयार करके रख लें पैकेट में, बोरी में बंद करके, और धीरे धीरे निकालते जाएं प्लांट को। जैसे ये छोटे छोटे बेबी प्लांट मेरे बड़े हो जाएंगे तो मैं इसी यही मिट्टी निकाल निकाल करके प्लांट लगाऊंगी। इसीलिए ज़्यादा क्वान्टिटी में मैंने मिला लिया मिट्टी को और बहुत सुंदर से तैयार हो गए। और प्लांट को मैं इसी तरीके से इजी तरीके से लगाऊंगी कि बार बार मिट्टी बनाना नहीं नहीं पड़े, क्योंकि मिट्टी नीचे फैल जाती है बहुत ज़्यादा टेरिस पर, और साफ़ सफाई करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। गंदा मिट्टी फैलने पर आपको अच्छा नहीं लगेगा, सुंदर नहीं लगेगा। तो कुछ फ्लावर दिखा रही हूँ आपको हिबिस्कस का। देखिए कितना प्यारा सा कलर खिला हुआ है, देखिए बहुत ही सुंदर कलर है। विंटर में भी ये सब फ्लावर बहुत भर भर के खिलते हैं, प्यारे प्यारे से। ये देखिए कितने सुंदर से कलर है। इधर देखिए टिकोमा का कलर देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा खिल रहा है। और उधर देखिए वो पत्तों से भरा हुआ थोड़े थोड़े फ्लावर उसमें आ रहे हैं। बाकी सारे मेरे रोज़ के प्लांट में देखिए छोटे छोटे जब मैं आते साथ ही ट्रिम कर दी थी, बहुत सारे फूल खिले हुए थे सबको। मैं आप लोगों को वीडियो शूट नहीं कर पाई क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई थी, तो बहुत कुछ नहीं दिखा पाई। इसमें देखिए कितनी सारी कलियाँ बन रही है और सारे ये खिल रहे हैं। अभी इनका समय है, बहुत ही अच्छा खिलेगा। तो मिट्टी की वजह से मिट्टी अच्छी बनी रहेगी तो आपका प्लांट कभी भी ख़राब नहीं होगा फ्रेंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। आई होप मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो इसी तरीके से आप भी अपने मिट्टी तैयार करिए और प्लांट छोटे छोटे लगाइए। Thank you friend, happy gardening.